हेलो स्ट्रेंट्स एक बार फिर से स्वागत है आपका लियो अकेड़ी में मैं सुरज कुमार सेनी आप लोगों को आज आपके टेंस की क्लास आगे लेकर के चलूँगा लास्ट क्लास में हम लोगों ने प्रेजेंट के पॉफिक्ट और इसके कंटिनिवस के बारे में जाना उसमें हिंदी से इंग्लिज के सेंटेंसे बनाएं और आज इस स्टेंस को मैं खतम करने वाला हूं प्रेजेंट पॉफिक्ट कंटिनिवस की क्लास लेकर के तो बहुत ध्यान से देखिएगा समझेगा पसंद आएगा लाइक करिएगा शेयर करिएगा और अगर सब्सक्राइब किजिए क्योंकि आज प्रेजेंट वफिट कंटिनिवस खतम होगा और नेक्स्ट क्लास में हम लोग पास्ट के तरफ मूव करेंगे तो आईए चलिए स्टार्ट करते हैं प्रेजेंट वफिट कंटिनिवस लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दू क कि आप लोगों ने तिष्टे सारे क्लासेस पढ़े होंगे और मुझे उम्मीद है कि उस पर आप लोगों ने महनत भी की होगी हिंदी के सेंटेंस को इंग्यूस में ट्रांस्ट किया होगा लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम अंगर आपको हो रही है तो आप मुझे कॉमेंट क्यान आपर कि मुझे और लाइफ द्रेनिंग भी ले सकते हैं तो चलिए आए सटार्ट करते हैं प्रेजिट पॉफिट कंटिनीमस टेंस कि प्रेजिट आप इंगर पहले की सीरीज में भी उन लोगों ने डिसक्शन किया था प्रसिंट का मतलब हो गया कि हिंदी बाक्यक्त में रहा है रहे हैं आएं और साथ ही में इसके साथ समय दिया होता है यह आप लोगों ने पढ़ दिया है आई आज हम लोग इसके से सेंटर्स को बनाएंगे तो जैसा कि हम लोग बनाते हैं सबसे पहले हो सेंटेंज की बात करेंगे सेंटेंज के लिए बनाने का कि स्पहर के साथ और हैं इससे लगाने के बाद आपको इन आपको वर्म की ing form लगानी है उसके बाद आपको object लिखना है और अब ध्यान देना है object लिखने के बाद आपको time के लिए since or for लिखना है since or for के बारे में मैं description दे चुका हूँ अब पिछले classes में जाहिए पिछले videos में जाहिए उस पर tense की chart में मैंने बताया है और जब tense का description में ले रहा था तब भी मैंने बताया कि since or को कैसे use करना है और since or use करने के बाद आपको लगाना है time जो भी time दिया हो आप उसको यहां बर लगा देगे तो आई देखते हैं कैसे बनाएंगे हम लोग इसको अगर मैं कहूं कि मैं चार बजे से गाना गा रहा हूं मैं चार बजे से गाना गा रहा हूं तो इसको देखी कैसे बनाएंगे सबसे जिसमें मैं हो गया I really आपने I tutorial है tutorial के साथ आपको have been लगाना है I have been अब क्या अगर मैं आपको main work की ing form लगानी है main work है गाना गाने के लिए हो गया sing और sing में लगाया ing तो I have been singing अब आपको object लगाना है क्या का रहा हूं गाना गा रहा हूं singing a song कब से गा रहा हूं यानि कि time आपको दिखाना है तो चार बजे हैं मैंने बताया था कि कि चार बजे से यानि कि वो एक point of time के बारे बात कर रहा है एक समय की शुरवात के बारे में बात कर रहा है कि यहां पर हम since का इस करेंगे I have been singing a song since 4 o'clock इस तरह से हम इसका sentence बनाएंगे एक और sentence लिखते हैं इसी को अगर हम इस तरह से लिखें कि मैं चार घंटे से पढ़ रहा हूं मैं चार घंटे से पढ़ रहा हूं तो मैं subject हो कि I लगाया इसके साथ have been लगाना है I have been और पढ़ने के लिए study या rate का मुनों use करते हैं तो study I have been studying अब आपको देखना है समय के बारे में क्योंकि object है नहीं को समय को लगाएंगे समय कैसा है चार घंटे चार घंटे का मतलब क्या हो गिया यहां पर हमारा काम पढ़ाई जो पढ़ रहा हूं मैं वो कब से मैंने शुरू किया यह बात नहीं बता है यह बता है कि मैंने कितने देर बढ़ाएंगी है इसमें how long के बारे पूछा जा रहा है duration के बारे में बात की जा रही है और मैंने बताया था जब भी ऐसी situation हो वहाँ पर हम four का use करते हैं तो लगाएंगे four four hours इस तरह से यह sentence हम बनाएंगे since का use करना है जब हमारा काम जहां से शुरू हुआ है और four का use करना है कि वह कितने देर तक चला है उसका duration है तो यह था आपका simple sentence अब आए simple के बाद हम इसी को negative में बनाने की कोशिश करते हैं इसका negative part कैसे बनेगा चलिए देखते हैं हुआ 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 है तो negative sentence हमें क्या करना है बहुत ही छोटा सा इसमें हम फिर बदल करेंगे कि इसको आपको ध्यान से समझना होगा negative और interrogative sentences बहुत आपको ध्यान से समझना होगा क्यों क्या करनां कि हैस करती है और हैं अगराना है सकी है से बाद हमें नॉट लगाना है और नॉट कि बाद बिंड लगाना यह कहाँ ये फोड़ा से बदलावर्स परना पड़ेका और भन लन के पांको सक नउट के लिए हम फिर बिंड ल मेरेगे सुबह से नहीं नाच रहा है तुछ हम कैसे बनाएंगे सबस्ट हमारा हो गिया राहूल उसकी बाद सिंगल है एस लगाएंगे फिर रूकरणिंग हमने नॉट लगाया लाउंग पिर हमें बेन लगाना राउल है क्या नाच रहा है नाचने के इंग्लिश लगा दिया उन्हों को ने डांसिंग राफूल है नौट बिन डांसिंग कब से नहीं नाच रहा है सुबह से और सिस्स का यूज़ करेंगे का करेंगे हो रखाया और जा निए लमनि डांसिंग सिर्श मोनि घर और एक और एक गानौंपल थेаже हैं व जक्रिकेट के मैधान में दिया देराँ में घाी सबाइ़ सूरिक्ति मेडान में इस खीवुड्व इसे बनाव होतों कैसे बनाए कि यह थो गई टे के साथ में लगानाव है उने लगाया किया ऌसे लिप वि यह विली थो गई क्रिकेट के मैदान में, तो कैसे लिखेंगे, in cricket field या in cricket ground, they have not been playing football in cricket field, इस तरह से हमारा negative sentence बन जाएगा, आपको समझ में आ गया होगा ये, अगर नहीं समझ में आ रहा है, तो आप इसको आगे और पीछे करके, देखेंगे, आईए, अब हम दिखेंगें कि introverted sentence हम कैसे बनाए कि introverted में ने बताया था कि दो तरह के introverted होते हैं, एक जो WH से start होते हैं, दूसरा helping से start होता है, सबसे पहले हम WH word लेकेंगे, फिर उसके बाद हमें लिखनी है, अपनी helping work, जहां लखेंगे, पहले हमें has या have लिखना है, फिर उसके बाद हमको यहां पर लिखना है, subject, फिर लगाना है build, फिर लगाना है main work की I.G.Fone, उसकी बाद आप लगाएंगे, object, फिर आपको लगाना है, since or for, उसक यह वाद आपको लगाना है चाहिए आई एक्जाम्पल देखते हैं उसका तो मैं सुभह से क्या पढ़ रहा हूं मैंने बताया किया क्यों कैसे कहा कि इसको किसने कि बीच में आएगा तब हूं इसको डंग्वेश वर्ड से स्टार्ट करेंगे क्या कि इंग्लिश होगे इंग्लिश होगे इंग्लिश पताया था हमने और सुभह से है तो हमें क्या लगा देना है सिंस और प्लास्मिक कॉशन मॉडल इस तरह से में इसको बना लेगे आई एक सेंटर्स आओ दिखते हैं वो दो घंटे से क्यों रो रहा है वो दो घंटे से क्यों रो रहा है तो क्यों की इंग्लिश हमें पहरे लगानी है वह वह सिंगलर है इसके लगाना आपको हैस वाइस वाइस ही तो लगाया आपने वाइस एक रोने की इंग्लिश क्राइई क्राइग लगा दिया वाइव रहा है दो घंटे से पॉर तू और लास्न पॉशन वाओ इस तरह से वह वाड़ वारे सेंटेंस को बना लेंगे आप इसको अच्छे से समझ येगा त सब्सक्राइब करते हैं और हिंदी में बाद की जो हमारा वो क्या से शुरू होगा ये बाद भी आप बहुत अच्छे पर जानते हैं तो जैसा हम लिसक्ते हैं कि क्या घीता बच्पन से ट्रीLES को इता को कि आप हर अकम लाट वो फ॥े अक्या वाज़र गाएंगे सबसे सिक में हैशी ड़िए लगाया हमने एंगे थे जे डिल्लिश फ्क्रेद्ट पिल अच्छा बिच्पन यहां से बुख्स ने खेलना शुरू किया है तो लगाया आपने सिंस और चाहिए गोड़ो आज में पुश्ण आपके समझ में आ गई है आए दूसरा पुश्ण देखते हैं क्या उमेश डान्स कर रहा है क्या उदेश हमें लगाया है तो क्या से उमेश है हम लगाया है उमेश की लिखी उमेश है फिर लगाया विन तो डान्स कर रहा है क्या हो जाएगी डांसिंग अच्छा दो दिन कौन से दो दिन है नहीं पता है कम से उसमें शुरू किया है नहीं पता है एक डुरेशन आप टाइम दिया है फॉर लगाया इस तरह से यह हमारा इंट्रोगेटिव का फेंटेंस बन जाएगा और इस तरह से प्रेजेंट कॉफिट कंटिनीवस हमने और आपने साथ मुमिल पर की खतम कर लिया है आप इस पर और सारे कोशन बनाईएगा हिंदी अपने से बनाईए उसके कोशन अपने से लिखिए और इसमें ट्राइब करिये अगर आपको टेंस पे कमांड बनाना है तो इतने महनद तो आपको करने ही बढ़ेगी और मेरी बात मानिए कि आप आप सोचिए नहीं हिंदी की सेंटेस बनाना शुरू कर देजिए उसकी इंगिज बनाना शुरू कर दीजिए और धीरे धीरे आप अीपका प्रेज altogether सेंट इस सब्सक्रीय परसे से कमांड बन जाएएगा और बहुत जल्दी हम लोग पास के चाहिंगे पास की क्लास को मैं दो दिनमैं कटम करूंगा कॉर सेकंड और पास feder uz Aref होड हिगा में बारे में याज हैं जैं उसके नहीं किस आस ना सभय और अगली तब तक के लिए आप इसको revise करते रहिए, practice करते रहिए और हां अपनी problem को comment में लगना न भूले इस class को like करना न भूले share करिए उन लगों को जिनको problem हो रही है और हां अगर अभी तक आपने इसको subscribe नहीं किया है तो आप subscribe करिए ताकि past trends की classes आप तक मैं ने करके बहुत जन्दी आओं तब तक के लिए शुक्रिया धन्यवाद